जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आज के एक नए video में। फ्रेंड्स, अगर आप भी class 12th में हैं और हिंदी 2025 board exam देने वाले हैं, ये जो चार महत्वपूर्ण जीवन परिचय हैं इनको आपको तैयार कर लेना है, जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स, आपके 10 नंबर पक्के होने वाले हैं, एक भी नंबर आपके नहीं कटेंगे फ्रेंड्स। तो आपको किस प्रकार से तैयार करना है और किसका किसका जीवन परिचय तैयार करना है, तो ये चार महत्वपूर्ण जीवन परिचय है। पहला आपका है वासुदेव शरण अग्रवाल, और दूसरा है डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी, और तीसरा है जयशंकर प्रसाद, और चौथा है महादेवी वर्मा। इस प्रकार आपको चारों जीवन परिचय कंप्लीट कर लेना है, जिसमें आपके 10 नंबर में से एक भी नंबर नहीं कटेगा। तो चलिए सबसे पहले हम वासुदेव शरण अग्रवाल का जीवन परिचय देखते हैं, जो मैंने काफ़ी ज़्यादा शॉर्ट में और काफ़ी ज़्यादा सरल शब्दों में बना दिया है। अगर आप इतना तैयार कर लेते हैं तो चलिए देखते हैं वासुदेव शरण अग्रवाल का जीवन परिचय। तो फ्रेंड्स, अगर आप इतना तैयार कर लेते हैं किस प्रकार से आपको लिखना है वासुदेव शरण अग्रवाल, उसके बाद आपको जीवन परिचय हेडिंग डाल देना है। आप लिखेंगे वासुदेव शरण अग्रवाल का जन्म सन 1904 ईस्वी में मेरठ जिले के खेड़ा नामक ग्राम में हुआ था। इनके माता पिता लखनऊ में रहते थे और इनका बचपन ज़्यादातर लखनऊ में व्यतीत हुआ और वहीं इनकी प्रारंभिक शिक्षा भी हुई। शिक्षा दीक्षा फ्रेंड्स, इनकी जो प्रारंभिक शिक्षा है वहीं लखनऊ में हुई और इन्होंने काशी हिंदू विश्वविद्यालय से एमए तथा लखनऊ विश्वविद्यालय से पाणिनिकालीन भारत नामक शोध प्रबंध पर डीएलएड की उपाधि प्राप्त की। इतना आपको ये लिख देना है। इसके बाद लिखना है भारतीय संस्कृति और पुरातत्व का ये महान साहित्यकार सन उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में इनका क्या हो गया, निधन हो गया या इनका स्वर्गवास हो गया। इतना आपको लिख देना है। इनके बाद साहित्य में स्थान, तो साहित्यिक परिचय में फ्रेंड्स आपको ये जीवन परिचय लिखना तो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद साहित्य में स्थान लिख देंगे फ्रेंड्स। वासुदेव शरण अग्रवाल जी का जन्म एवं मृत्यु 1904 और उन्नीस सौ सड़सठ। यह भारत के इतिहास, संस्कृति और कला साहित्य के विद्वान थे। साहित्य अकादमी द्वारा पुरस्कृत हिंदी गद्यकार हैं। स्वतंत्रता के बाद दिल्ली में स्थापित राष्ट्रीय पुरातत्व संग्रहालय की स्थापना में इनका प्रमुख योगदान रहा है। यह योगदान था, इतना आपको लिख देना है कि वासुदेव शरण अग्रवाल का जीवन परिचय जो काफी ज्यादा शॉर्ट में, अगर इतना आप तैयार कर लेते हैं, इतना याद कर लेते हैं तो आपके एक भी नंबर नहीं कटेंगे, क्योंकि एक जीवन परिचय जो है पांच नंबर का आता है। तो इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं कुछ इस प्रकार से हैं। प्रमुख रचनाएं निम्न प्रकार हैं, जैसे पहले में है पृथ्वी पुत्र और दूसरे में है कल्पलता और तीसरे में है कला और संस्कृति, और चौथे में है पाणिनि कालीन, और पांचों में है भारतवर्ष। ये इनकी प्रमुख रचना है। इनमें से किसी एक रचना को आपको वर्णन करना है तो अगर पांच तैयार कर लेते हैं तो एक किसी को भी लिख देंगे। वैसे सबसे सरल यहाँ पर पृथ्वी पुत्र है और कल्पलता है, तो ये पांच रचनाएं आपको तैयार कर लेना है। इस प्रकार से इनकी रचनाएं हैं। तो दूसरे में हमारा क्या है फ्रेंड्स, डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो इसको भी देख लेते हैं किस प्रकार है, मैंने शॉर्ट में बना दिया है जो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। तो आपको जीवन परिचय डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी का इतना लिख देना है। इनका साहित्य में स्थान भी मैंने लिख दिया है जो आपको काफी ज्यादा शॉर्ट में है। इतना अगर आप लिख देते हैं तो फ्रेंड्स आपके पांच नंबर नहीं कटेंगे। तो चलिए देखते हैं किस प्रकार से लिखा है। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का जन्म सन 1907 ईस्वी में बलिया जिले के दुबे परिवार में छपरा नामक ग्राम में हुआ था। इसके बाद इनके पिता का नाम अनमोल द्विवेदी तथा माता का नाम ज्योतिषमती था। सन उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी को हिंदी का ये महान पुत्र पंचतत्व में लीन हो गए। ये आपका शॉर्ट में जीवन परिचय, इतना आपको कब लिखना है, जब साहित्यिक परिचय पूछ रहा हो तो आपको थोड़ा उसके बारे में जीवन परिचय भी लिखना पड़ेगा। तो ये शॉर्ट में मैंने बना दिया है। अब इनका है साहित्यिक परिचय या साहित्य में योगदान। इसके बाद लिखेंगे आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का हिंदी साहित्य के अंतर्गत आलोचना तथा निबंध के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान रहा है। सन 1930 ईस्वी में काशी हिंदी विश्वविद्यालय से ज्योतिषाचार्य तथा सन उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में लखनऊ विश्वविद्यालय से डीएलएड की उपाधि प्राप्त की। और द्विवेदी जी ललित निबंधों की परंपरा को नवजीवन देने के लिए ये सदैव स्मरणीय रहेंगे। इन्होंने आचार्य शुक्ल के अधूरे कार्यों को पूर्ण करने वाले मानसी के रूप में सदैव याद किए जाएंगे। इतना आपको साहित्यिक परिचय में लिख देना है और जीवन परिचय में भी थोड़ा लिख देना है। अगर आपका साहित्यिक परिचय पूछता है और जीवन परिचय पूछता है तो फ्रेंड्स ये दोनों के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब देख लेते हैं द्विवेदी जी की रचनाएं किस प्रकार से हैं। तो फ्रेंड्स ये इनकी प्रमुख रचनाएं हैं जो मैंने इस प्रकार लिख दिया है। उपन्यास में है आपका बाणभट्ट की आत्मकथा, दूसरा है अनाम दास का पोथा, और निबंध में आप अशोक के फूल, कुटज, परिवार और वितर्क, और इतिहास ग्रंथ में इनके जो प्रमुख रचनाएं हैं हिंदी साहित्य की भूमिका और दूसरा हिंदी साहित्य। और संपादित ग्रंथ इनके रहे हैं फ्रेंड्स पृथ्वीराज रासो संक्षिप्त में है और दूसरा है संदेश रासक। तो ये इनकी प्रमुख रचनाएं हैं जो मैंने आपको क्रमशः बता दिया है। चलिए देखते हैं दूसरे में है आपका जयशंकर प्रसाद का जीवन परिचय। तो कुछ इस प्रकार से इनका भी हमने तैयार कर दिया है, आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स।
तो चलिए जयशंकर प्रसाद का जीवन परिचय किस प्रकार से लिखा है, बहुत ही सरल शब्दों में मैंने लिखकर बता दिया, जो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, तो आपको तैयार कर लेना है। तो सबसे पहले आपको डालना है यहाँ पे हेडिंग जीवन परिचय, उसके बाद आपको लिखना है छायावादी युग के प्रवर्तक महाकवि जयशंकर प्रसाद का जन्म काशी के प्रसिद्ध सुंगनी साहू नामक वैश्य परिवार में सन अठारह सौ नवासी में हुआ था। इनके पिता का नाम बाबू देवी प्रसाद था। ये तम्बाकू के प्रसिद्ध व्यापारी थे। बचपन में ही इनके माता पिता तथा बड़े भाई का देहांत हो गया था। परिवार की जिम्मेदारी होते हुए भी श्रेष्ठ साहित्य लिखकर प्रसाद जी ने अनेक अमूल रत्न हिंदी साहित्य को प्रदान किए, परंतु प्रतिकूल परिस्थितियां जैसे ऋणग्रस्तता, मुकदमेबाजी, परिजनों की मृत्यु आदि इन्हें रोगग्रस्त कर दिया और 48 वर्ष की अल्पायु में ही सन उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में इनका निधन हो गया। साहित्यिक परिचय या साहित्य में स्थान, इतना भी आप डाल देते हैं तो भी आपका गलत नहीं माना जाएगा। तो साहित्यिक परिचय में आपको लिखना है जयशंकर प्रसाद छायावाद के प्रवर्तक, उन्नायक तथा प्रतिनिधि कवि होने के साथ साथ उपन्यासकार भी थे। जयशंकर प्रसाद छायावादी युग के सर्वश्रेष्ठ कवि हैं। प्रेम संदर्भ इनके मुख्य विषय हैं। इनकी प्रमुख रचनाएं निम्नवत हैं। फ्रेंड्स काव्य रचनाएं जैसे कामायनी, आंसू, चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, अजातशत्रु आदि इनकी प्रमुख रचनाएं। आदि शब्द अगर आप लिख देते हैं फ्रेंड्स तो एग्जामिनर समझ जाएगा कि और भी इनकी रचनाएं हैं। और इसके बाद आपका जो लास्ट जीवन परिचय है फ्रेंड्स, महादेवी वर्मा, महादेवी वर्मा का जीवन परिचय है जो आपको बत-, लिख कर बता देता हूं मैं फ्रेंड्स। ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, board exam में आपके हर वर्ष पूछे जाने वाले जीवन परिचय हैं। तो मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, महादेवी वर्मा का जीवन परिचय मैंने इस प्रकार लिखकर बता दिया है, जो आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स आपको डाल देना है जीवन परिचय। इसके बाद लिखना महादेवी वर्मा का जन्म फर्रुखाबाद के एक शिक्षित परिवार में सन 1907 ईस्वी में हुआ था। इनके पिता श्री गोविंद प्रसाद वर्मा विद्वान और विचारक होने के साथ साथ भागलपुर कॉलेज में प्रधानाचार्य थे। इनकी माता हेमरानी भक्त हृदय और धर्मपरायण महिला थी एवं नाना ब्रजभाषा के एक अच्छे कवि थे। इनका विवाह डॉक्टर स्वरूप नारायण वर्मा के साथ हुआ और इनका वैवाहिक जीवन अधिक सुखी नहीं रहा। 11 सितंबर सन उन्नीस सौ सत्तासी ईस्वी को इस महान लेखिका का स्वर्गवास हो गया।
इसके बाद आपको डालना है साहित्यिक परिचय या साहित्य में स्थान। आप साहित्यिक परिचय डाल दीजिए या साहित्य में स्थान, तो फ्रेंड्स वो भी गलत नहीं माना जाएगा। तो आपको डाल देना साहित्य में स्थान। इसके बाद लिखना है छायावाद की प्रतिनिधि कवित्री महादेवी वर्मा की कविता में रहस्यवादी भावना एवं वेदना भाव की प्रधानता है। हिंदी गद्य पद्य दोनों पर इनका समान अधिकार रहा है। फ्रेंड्स इन्होंने हिंदी गद्य और पद्य दोनों में रचनाएं की है। साहित्य और संगीत के अलावा चित्रकला में रुचि रखती थी। इनकी साहित्यिक साधना के लिए भारत सरकार ने इन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया। इन्हें इनके ग्रंथ यामा पर भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ। अब इसके बाद नेक्स्ट पेज में आपका लिखा हुआ है जो इस प्रकार से है, उनके काव्य में अनुभूति, चिंतन एवं कल्पना का सुंदर समावेश है। वे आधुनिक युग की मीरा कही जाती हैं। तो फ्रेंड्स आपके महादेवी वर्मा को आधुनिक युग की मीरा कहा जाता है और इनकी कृतियां कुछ इस प्रकार से हैं, काव्य कृतियां हैं, तो आपको डाल देना महादेवी जी की प्रमुख रचनाएं इस प्रकार से हैं। जैसे आप आपको प्रमुख रचनाओं में लिख देना है निहार रश्मि, प्रिंस और नीरजा, यामा, संध्या गीत, दीपशिखा, ये आपको लिख देना है। इस प्रकार आपका फ्रेंड्स पांच या चार जीवन परिचय कंप्लीट हो गए। तो इस प्रकार आपके चार महत्वपूर्ण जीवन परिचय कंप्लीट हो गए जो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप इन्हें तैयार कर लेते हैं तो फ्रेंड्स आपके दस नंबर ए दस नंबर में से एक भी नंबर आपके नहीं कटने वाले हैं। हंड्रेड परसेंट मेरी ये गारंटी है फ्रेंड्स, आपके दस में दस नंबर मिलेंगे। ऐसे ही और इम्पोर्टेंट से वीडियो पाने के लिए फ्रेंड्स हमारे चैनल से जुड़े रहें। अब मिलते हैं नेक्स्ट video में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।